नमस्कार, मैं ravish kumar. क्या आप काजल हिंदुस्तानी को जानते हैं जिन्हें hate speech के कारण गिरफ्तार किया गया है? आखिर क्यों काजल को लेकर राइट विंग सोशल मीडिया उसी bjp पर हमलावर है जिसकी सरकारों की अनदेखी के दम पर फलता फूलता रहा है? क्या आपको पता है कि Karnataka के पुनीत केरेहल्ली ने इदरीस पाशा को क्यों मारा और उसकी तस्वीरें bjp के कई नेताओं के साथ मीडिया में क्यों छप रही हैं? क्या आप उस सिद्धारूढ़ श्रीकांत निराले को जानते हैं जो मुश्ताक अली बनकर सोशल मीडिया पर हिंदुओं के खिलाफ भड़काऊ बातें कर रहा था? क्या आप विकास कुमार को जानते हैं जो राशिद खान बनकर महिलाओं को 35-36 टुकड़े में काटने की बात कर रहा था? अब आगरा से संजय जाट का नाम आया है जिस पर कथित रूप से गौ हत्या की साजिश रचने का आरोप है। इन चेहरों को कौन सी राजनीति बड़ा करती है, इस्तेमाल करती है और इनके दुस्साहसों से फायदा उठाती है, आप जानते हैं, और जरूरत पड़ने पर इन्हें किनारे लगा देती है, आप भी जानते हैं। लेकिन चंद गिरफ्तारियों से क्या यह भरोसा किया जा सकता है कि अब सरकारें इन्हें एक हद तक ही बर्दाश्त करेंगी, या hate speech को लेकर नाराज होते जा रहे सुप्रीम कोर्ट के सामने दिखाने के लिए यह सब कुछ किया जा रहा है? आप देख रहे हैं ravish Kumar Official, सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो ज्वाइन भी कीजिए। संजय जाट अकेला नहीं है। पुलिस की एफआईआर में ब्रिजेश भदौरिया, जितेंद्र कुशवाहा, सौरभ शर्मा, सानू का भी नाम है। इन पर आरोप है कि ये सभी मिलकर गौ हत्या की साजिश रच रहे थे। इस कहानी में एक एंगल और है। झगड़ा मुसलमानों के दो समूहों के बीच का था। इसका फायदा उठाकर संजय जाट ने एक गुट के साथ कथित रूप से साजिश रची, जिसका बाद में पर्दाफाश हो गया। आगरा पुलिस की तत्परता ने केवल शहर को तनाव से नहीं बचाया, बल्कि उस खेल को एक और बार हमारे सामने उजागर कर दिया जो इस देश में डेढ़ सौ, दो सौ वर्षों से लगातार खेला जा रहा है।
और पूछताछ में अभियुक्तों ने बताया कि इसमें इनके साथ तीन और अभियुक्त थे जो उस दिन घटनास्थल पर मौके पर थे और उन्होंने ये घटना कारित की थी। इसके अलावा लगभग पांच और लोग थे जो इस पूरे षड्यंत्र में शामिल थे, उनको नेम किया गया है और विवेचनात्मक कार्रवाई की जा रही है।
जय हिंदू राष्ट्र। अखिल भारत हिंदू महासभा का तरफ से हम सूचना देना चाहूँगी कि 17 सितंबर 2022 को संजय जाट को निष्कासित किया गया है अखिल भारत हिंदू महासभा पार्टी से।
पुलिस को इसकी भी जांच करनी चाहिए कि जिस संगठन ने संजय जाट को निकाला है वो किस तरह की बातें करता रहा है। गौरक्षा के नाम पर वसूली और हत्या के एक और मामले की चर्चा हो रही है, मगर यह घटना Karnataka की है। यह पुनीत केरेहल्ली है। bjp के कई नेताओं के साथ इसकी तस्वीरों को लेकर इसलिए चर्चा है कि इस पर एक पशु व्यापारी इदरीस पाशा की हत्या का आरोप है और मामला दर्ज हुआ है। आरोप है कि सारे वैध दस्तावेज होने के बाद भी इद्रिस पाशा से दो लाख जुर्माना मांग रहा था। पुनीत कौन है कागज चेक करने वाला, क्या वो पुलिस है? इस घटना के कुछ दिन पहले भी केरेहल्ली पर एक और मामला दर्ज हुआ कि उसने मवेशी की तस्करी का आरोप लगाकर अलीमुल्ला पर हमला कर दिया। करंट लगाने वाले स्टेन गन से एक घंटे तक उसे टॉर्चर किया। पुनीत की तरफ से भी इद्रिस पाशा के केस में मामला दर्ज कराया गया है। हरियाणा में हमने देखा हाल ही में राजस्थान के दो नौजवानों नासिर और जुनैद पर गौ तस्करी का आरोप लगाकर जीप में बांधकर जला दिया गया और आरोपियों के समर्थन में पंचायत हो गई, पुलिस को चेतावनी दी गई। उस मामले में जांच कहां तक गई है इसकी जानकारी अब सामने नहीं आ रही। कितनी आसानी से समाज का बड़ा हिस्सा इन लोगों की कार्रवाई के बाद मैदान में आगे आ जाता है और इनकी हरकतों को धर्म के नाम पर सपोर्ट करने लग जाता है। अपराधी और नेता एक दूसरे को लाभ पहुंचा रहे हैं, समाज अपना नुकसान किए जा रहा है। पिछले साल अप्रैल में ही अयोध्या से यह खबर आई थी, यूपी पुलिस ने सात लोगों को गिरफ्तार किया था। आरोप था कि इन सातों ने कथित तौर पर सांप्रदायिक हिंसा भड़काने के लिए तीन मस्जिदों और एक मजार में मांस फेंक दिया, धार्मिक ग्रंथ के पन्ने फाड़कर फेंक दिए। पुलिस की जांच में यह बात सामने आई कि ऐसा करने वाले सातों युवाओं का नेता हिस्ट्री शीटर अपराधी निकला। इन सबके नाम है महेश मिश्रा, प्रत्यूष कुमार, नितिन कुमार, दीपक गौड़, ब्रजेश पांडे, शत्रुघ्न और विमल पांडे। ये सभी उसी शहर के रहने वाले बताए गए हैं। आप खुश हो सकते हैं कि पुलिस ने जेल में डाल दिया, मगर सोचिए किस सोच ने इन्हें समाज का अपराधी बनाया है। दिन रात किसी समुदाय के प्रति नफरत की बात करते करते ये लड़के खुद को कहां ले आए हैं। कोई तो इनका इस्तेमाल कर रहा होगा या ये आज के माहौल का लाभ उठाकर नेता बनना चाहते होंगे, क्योंकि गोदी मीडिया और राजनीति यही भाषा दिन रात बोलने लगी है। हमने शुरू में सिद्धारूढ़ श्रीकांत निराले का जिक्र किया। घटना पिछले साल मार्च की है और Karnataka के शिवमोगा जिले की। इसकी कहानी यह है कि श्रीकांत निराले ने सोशल मीडिया पर मुश्ताक अली के नाम से अकाउंट बनाया और bjp के विधायक को ही धमकी दे डाली। मीडिया में पुलिस का ही बयान छपा है कि श्रीकांत बजरंग दल के हर्षा की हत्या का बदला लेना चाहता था, इसलिए वह समाज में तनाव पैदा करने की कोशिश कर रहा था। दूसरी खबर है यूपी की, यह भी पिछले साल की है मगर नवंबर की है। श्रद्धा वॉकर का केस गोदी मीडिया में दिन रात चला, तभी एक वीडियो वायरल हुआ। एक आदमी कहता है कि अगर किसी आदमी का मूड खराब है तो वो किसी औरत को 35 या 36 टुकड़ों में काट सकता है। वो आदमी अपना नाम राशिद खान बताता है। इस वायरल वीडियो को लेकर एक समुदाय के खिलाफ नफरत और संदेह की धार तेज की गई।
यूपी पुलिस ने जांच में पाया कि यह राशिद खान नहीं है, इसका नाम विकास कुमार है। विकास पर चोरी के मुकदमे पहले से दर्ज थे। यह वीडियो दिल्ली में शूट किया गया था। बुलंदशहर पुलिस ने गिरफ्तार किया। हमने चेक किया तो राशिद खान बनकर विकास कुमार का दिया हुआ यह इंटरव्यू आज भी यूट्यूब पर मौजूद है। जनता दरबार नाम के चैनल पर इसे 14 लाख व्यूज मिले हैं। सोचिए ऐसी झूठी बातों से समाज में किस तेजी से नफरत फैलती है। इस वीडियो को किस किस तरह के ट्विटर हैंडल से वायरल कराया गया, यह सब दर्ज है। दैनिक भास्कर ने लिखा है कि विकास कुमार दिल्ली में रहकर मजदूरी करता था। उसके ऊपर बुलंदशहर में तीन, नोएडा में चोरी, लूट और अवैध हथियार रखने के दो केस दर्ज हैं। विकास इस वक्त कहां है किसी को पता नहीं। मीडिया में इस मामले की रिपोर्टिंग बंद सी हो गई है। Bihar में भी यही हुआ। तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों के साथ हिंसा हो रही है, इसका वीडियो पटना में तैयार किया गया। इसलिए सावधान रहने की जरूरत है। कभी थूक जिहाद तो कभी मजार जिहाद तो कभी लव जिहाद तो कभी कोरोना के समय कोविड जिहाद का नारा दिया गया। यूपी में तो बाकायदा एसआईटी बना दी गई। 28 नवंबर 2021 को अदानी पूर्व एनडीटीवी के लिए श्रीनिवासन जैन और मरियम ने एक रिपोर्ट की। इसमें दिखाया कि यूपी पुलिस ने कानपुर में लव जिहाद के मामलों की जांच के लिए एसआईटी बनाई। श्रीनिवासन जैन की रिपोर्ट के अनुसार 14 केस की जांच हुई, लेकिन आधे मामलों में कुछ नहीं निकला। पुलिस ने क्लोजर रिपोर्ट में कहा कि आपसी रजामंदी से इनकी शादी हुई है। केरल में भी बवाल खड़ा किया गया, मगर कुछ नहीं निकला। लेकिन इसका भूत घुमाया जाता रहता है। मोदी सरकार ने संसद में जवाब दिया है कि लव जिहाद कानूनी रूप से परिभाषित अपराध नहीं है, ना ही केंद्रीय जांच एजेंसियों ने इसके तहत किसी केस को रिपोर्ट किया है और ना ही कानून बनाने की कोई योजना है, मगर फिर भी राजनीति में लव जिहाद का नारा लगता ही रहता है। यह भी हाल का मामला है 8 अप्रैल का। पांचजन्य के ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया गया कि भागकर मुस्लिम लड़के से हिंदू लड़के ने की थी शादी, भुगतना पड़ा अंजाम, 15 लोगों के खिलाफ केस दर्ज। इसके जवाब में मुरादाबाद पुलिस ने ट्वीट किया कि ऐसी कोई घटना नहीं हुई है, बिना जानकारी के अनावश्यक ट्वीट ना करें। इसके बाद पांचजन्य ने ट्वीट डिलीट कर दिया। क्या आप जानते हैं कि पांचजन्य को भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फॉलो करते हैं, स्मृति ईरानी फॉलो करती हैं? क्या गोदी मीडिया इस पर बहस करेगा? पांचजन्य के करीब साढ़े तीन लाख फॉलोअर हैं। जिस पांचजन्य को प्रधानमंत्री फॉलो करते हों, क्या उसके खिलाफ कार्रवाई होगी? लेकिन मुरादाबाद पुलिस ने गलत को गलत बोलकर सराहनीय काम तो किया है। इस नफरत के कारण भी आप देखेंगे कि कई नौजवान चपेट में आ जाते हैं और सर पर रंगीन पट्टी बांधकर जुलूस में चले जाते हैं, बंदूकें लहराते हैं, तलवारें लेकर भांजते हैं। Bihar में रामनवमी के अवसर पर पांच जिलों में सांप्रदायिक तनाव और हिंसा की घटनाएं हुई हैं।
यह खबर दैनिक भास्कर में छपी है। रामनवमी के अवसर पर पाँच जिलों में हिंसा भड़काने का प्रयास हुआ। डीजीपी राजविंदर सिंह भट्टी ने साजिश की बात कही। पुलिस दावा कर रही है कि सोशल मीडिया के अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर ग्रुप बनाए गए। इसमें 18 साल से कम के और ज्यादा उम्र के लोगों को जोड़ा गया। उग्र मैसेज भेजे जाने लगे। इस तरह के डिजिटल प्रमाणों के आधार पर गिरफ्तारियाँ हो रही हैं। Bihar शरीफ और सासाराम में 173 से ज्यादा लोग गिरफ्तार हो चुके हैं। सवाल है, जब यह सब हो रहा था तब खुद पुलिस क्या कर रही थी? क्या उसे पहले लगाम नहीं लगाना था? क्या उसे नहीं पता कि रामनवमी के अवसर पर तनाव पैदा करने का प्रयास हो सकता है? क्या उसे सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन का पता नहीं कि भीड़ की हिंसा को रोकने के लिए पहले क्या-क्या करना है? जब डिजिटल एविडेंस है तब पुलिस पहले से जान सकती थी कि इस तरह के ग्रुप बने हैं और उनसे संपर्क कर स्थिति को उग्र होने से रोका जा सकता था। प्रभात खबर अखबार की इस खबर में Bihar शरीफ में सोशल मीडिया के जरिए अफवाह फैलाने वाले इन नामों पर गौर कीजिए। निरंजन पांडे, धर्मेंद्र मेहता, तुषार कुमार तांती, मनीष कुमार, भूपेंद्र सिंह राणा, ये सभी गिरफ्तार हुए हैं। इन्होंने धर्म की रक्षा की है या धर्म की रक्षा के नाम पर ये मुकदमों में फंस गए। मीडिया रिपोर्ट से पता चलता है कि सासाराम में तीन अभियुक्त जुवेनाइल हैं, 18 साल से कम उम्र के हैं। Bihar शरीफ में 14 ऐसे किशोर पकड़े गए हैं जिनकी उम्र 18 से कम है। जिस राजनीति ने इन्हें इस आग में झोंका है वो ऐसे ही नौजवानों को आगे कर अपना रास्ता बनाते जा रही है। इनके समर्थन के नाम पर समाज को आगे किया जाता है और फिर उस समाज से अगली जुलूस के लिए नौजवान तैयार कर लिया जाता है। ये चक्र चलता रहेगा।
सांप्रदायिक दंगों की भयावहता और समाज में जो सांप्रदायिकता गहराई से बढ़ रही है, उसकी भयावहता निरंतर रूप से बढ़ी रही है। अभी ये आगरा की घटना हो या इसके पहले राम नवमी पर हुए हुए बहुत सारे दंगों हों, उसके पीछे एक ही कारण दिखता है कि जो नफ़रत फैलाई गई है यहाँ धार्मिक अल्पसंख्यकों के खिलाफ, वो लगातार तीव्रता से बढ़ती जा रही है। ये बात निश्चित है कि इस प्रकार के सांप्रदायिक दंगे अंग्रेज़ों के आने के बाद ही चालू हुए, उनकी डिवाइड एंड रूल, फूट डालो और राज करो की नीति के बाद चालू हुए और जिस प्रकार से उन्होंने यहाँ इतिहास लेखन को प्रमोट किया, प्रवृत्त किया, हिस्ट्री ऑफ इंडिया जो जेम्स मिल की थी उससे लेकर लगातार जो एक राजा केंद्रित इतिहास किया, उसके कारण सांप्रदायिक ताकतों को दूसरे धर्म के मानने वालों के प्रति नफरत फैलाना आसान हो गया।
अब आज़ादी के आंदोलन के दौरान एक तरफ तो ये हिंदू सांप्रदायिक ताकतें, मुस्लिम सांप्रदायिक ताकतें थी, दूसरी तरफ राष्ट्रीय आंदोलन था जिसका नेतृत्व महात्मा गांधी, सरदार पटेल, जवाहरलाल नेहरू ने किया, जिन्होंने सर्व सब धर्मों के लोगों को साथ में लेकर इस आंदोलन की को आगे बढ़ाया। अब मुद्दा ये है कि जो नफ़रत फैलाई गई है वो ही हिंसा का आधार है और ये नफ़रत जो फैलाई गई है अलग-अलग तरीकों से, शाखाओं के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, अलग-अलग कानाफूसी के माध्यम से, उसका तंत्र बहुत मजबूत हो चुका है और उसका मुकाबला करने के लिए जो ताकतें धर्मनिरपेक्षता में मानती हैं, जो ताकतें बाहुल्यवाद में मानती हैं, जो ताकतें एक अच्छे समाज को शांतिपूर्ण जीवन में मानती हैं, उन ताकतों ने जिस प्रकार से समाज से जुड़कर इन मूल्यों को समाज तक ले जाना था, वो नहीं हुआ, वो नहीं हुआ। और सांप्रदायिक ताकतें बहुत एकजुट हैं, मजबूती से अपना काम कर रही हैं, जबकि बाहुल्यवाद को मानने वाली ताकतें बिखरी हुई हैं और उनके काम में एक प्रकार का जो कोऑर्डिनेशन होना चाहिए जिससे काम को मजबूती मिलती है, वो नहीं है। मुझे आज भी लगता है कि बहुत सारी परिस्थितियों में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो नफ़रत फैलाने की बात है वो सांप्रदायिक दंगों को बहुत प्रेरणा देती है और उसी पर रोकथाम करने के लिए सब तत्वों ने एकजुटता के साथ एक सही योजना बनाकर इसका मुकाबला करने की कोशिश करना चाहिए।
वही आबादी, वही शादी, वही खाना, इन सबको लेकर नौ साल से भारत के लोगों को व्यस्त रखा गया है। नफरत करने के लिए वही पान मसाला खाए जा रहे हैं, जानते हुए भी कि इससे कैंसर होता है। लाउडस्पीकर को लेकर झगड़ा भी डेढ़ दो सौ साल का होगा। गणेश शंकर विद्यार्थी ने प्रताप में लिखा था कि जब से ये आया है दोनों पक्षों के गुंडों की मौज हो गई है और सांप्रदायिक झगड़े बढ़ते जा रहे हैं। जब कानून का राज है तब धर्म की रक्षा के नाम पर ये सारे संगठन तलवार और बंदूकें लेकर क्यों घूम रहे हैं? अब कहना मुश्किल है कि पढ़े लिखे और पैसे वाले लोग इनमें नहीं हैं, वे खुलकर ऐसी बातों के समर्थन में आ जाते हैं, लेकिन जमीन के स्तर पर पकड़े जाने वाले लोगों की प्रोफाइल आप देखेंगे तो साधारण घरों के लड़के हैं। इनमें सभी जाति के लड़के आपको मिलेंगे। लड़कियों को भी अब इस आग में जलना सिखा दिया गया है। उन्हें भी लगता है कि उग्र तेवरों के साथ समाज में नायिका का स्थान प्राप्त किया जा सकता है। इनमें काजल हिंदुस्तानी नया नाम है। ट्विटर पर बानवे हजार लोग फॉलो करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी फॉलो करते हैं। आप स्क्रीनशॉट भी देख सकते हैं। बताइए, देश के प्रधानमंत्री इन्हें फॉलो करते हैं। पीयूष गोयल ऑफिस की तरफ से फॉलो किया जाता है और अब इन्हें hate speech के मामले में गिरफ्तार किया गया है। क्या गिरफ्तारी के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काजल हिंदुस्तानी को अनफॉलो कर देंगे, फॉलो करना बंद कर देंगे? सात दिन पहले इंडिया टीवी पर एंकर सौरभ शर्मा ने अपने कार्यक्रम में काजल हिंदुस्तानी का इंटरव्यू किया और अपने थंबनेल में इन्हें हिंदुत्व का पोस्टर गर्ल बताया है। एंकर के सवाल से लेकर वीडियो पर लिखी गई सूचनाओं और सवालों पर अलग से बात हो सकती है। इस तरह से मीडिया हिंदुत्व के नाम पर इन्हें हीरो बनाता है और इनकी चपेट में आकर नौजवान और किशोर उम्र के लड़के लड़कियां इसी तरह से प्रभावित होने लग जाती हैं और यही राह पकड़ लेते हैं। काजल हिंदुस्तानी को गिरफ्तार कर लिया गया है। सात दिनों से पुलिस से बच रही थीं, मगर आत्मसमर्पण कर दिया। काजल पर रामनवमी के दिन गिर सोमनाथ जिले में भड़काऊ भाषण देने के आरोप हैं। पुलिस का आरोप है कि भाषण के बाद ऊना में दो दिनों तक सांप्रदायिक तनाव बना रहा। यही नहीं, 80 से अधिक लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इनमें ज्यादातर अल्पसंख्यक समुदाय के लोग बताए जाते हैं। gujarat पुलिस ने काजल हिंदुस्तानी को अब पकड़ लिया है। अब उनके समर्थक नाराज हो गए हैं। जिस बीजेपी और मोदी के दम पर बेलगाम हो चुके थे, अब उन्हीं को भला बुरा कह रहे हैं। खुशी सिंह को ट्विटर पर 8000 लोग फॉलो करते हैं। उन्होंने लिखा है कि Kajal Hindustani di work for Modi, supported Modi, work for BJP, social media warrior for Modi for years, united Hindus to vote BJP and in return BJP arrested and sent her to jail. If this is not a lesson to us Hindus, then what is it? मतलब बीजेपी मोदी के लिए काम किया, वर्षों तक मोदी के लिए सोशल मीडिया योद्धा बनी रही, बीजेपी ने जेल भेज दिया। यह हिंदुओं के लिए सबक नहीं तो क्या है, यह लिखा है। अभिषेक कुमार कुशवाहा के ट्विटर हैंडल पर एक लाख बत्तीस हजार फॉलोवर हैं। खुद को आदि गुरु शंकराचार्य गुरुकुल का प्रवक्ता लिखते हैं। अभिषेक ने लिखा है कि काजल हिंदुस्तानी को सिर्फ इसलिए गिरफ्तार कर लिया गया कि उन्होंने हिंदुओं को आत्मरक्षा करने के लिए कहा। अब क्या हिंदुस्तान में हिंदुओं की आत्मरक्षा की बात करना भी अपराध की श्रेणी में आएगा? तो क्या हिंदुस्तान में इस तरह की रक्षा के लिए अब पुलिस नहीं है, समाप्त हो गई है कि इस तरह के संगठनों का सड़क पर आना जरूरी है? अभिषेक जी, मनोज कुमार के अड़सठ हजार फॉलोअर्स हैं। इन्होंने लिखा है कि इस वीडियो को जरूर सुनें और विचार करें कि काजल हिंदुस्तानी बहन ने क्या कहा और इनके साथ ऐसा भेदभाव आखिर क्यों? आत्मरक्षा का हक तो अपना संवैधानिक हक है, तो क्या गलत कहा बहन ने? बहन नुपुर शर्मा भी इसी भेदभाव की कीमत चुका रही हैं, आखिर कब तक चलेगा? नुपुर शर्मा को बीजेपी ने प्रवक्ता पद से हटा दिया था। काजल हिंदुस्तानी को ट्विटर पर बानवे हजार लोग फॉलो करते हैं। इनका खूब इंटरव्यू होता है, टीवी की बहसों में आमंत्रित की जाती हैं, मगर इस समय गिरफ्तार हैं। ऐसे चेहरों का सामने आना भी एक पैटर्न है।
समय समय पर नया चेहरा लाया जाता है, युवा चेहरा लाया जाता है, मगर बातें वही होती हैं जो 100-200 साल से कही जा रही हैं। इसमें एक भी बच्चा आपको मिडिल क्लास का नहीं मिलेगा और ना ही पार्क में नफरत की हवा फैलाने वाले उन चंद रिटायर्ड अंकिलों के परिवार का होगा जो सुबह सुबह ही धर्म के नाम पर कथित असुरक्षा के बहाने नफरत की हवा चलाने लग जाते हैं। नफरती भाषण और गौर हत्या के नाम पर दंगा भड़काने की कोशिशों के आरोप में यूपी और gujarat पुलिस की कार्रवाई से उम्मीद तो करनी चाहिए, मगर संदेह के बादल अभी छटे नहीं हैं। शायद आप गाजियाबाद पुलिस के उस इंस्पेक्टर को भी भूल गए होंगे जिस पर आरोप था कि उन्होंने नवंबर 2021 में एक गोदाम में ले जाकर सात मुस्लिम लड़कों के पांव में एक ही जगह गोली मार दी और दिखा दिया कि ये गौ हत्या कर रहे थे। भागने के क्रम में एनकाउंटर करना पड़ा। गाजियाबाद पुलिस ने इस पुलिस अधिकारी के खिलाफ जांच की। जल्दी ही भेद खुल गया कि एनकाउंटर था तो सभी को पांव में और वो भी एक ही जगह गोली कैसे लगी। उस समय गाजियाबाद के एसएसपी पवन कुमार ने अपने ही एसएचओ राजेंद्र त्यागी के खिलाफ जांच के आदेश जारी कर दिए थे। ताजा स्थिति की जानकारी देने में हम असमर्थ हैं कि उस मामले का अंतिम नतीजा क्या निकला। बुलंदशहर, अयोध्या, मुरादाबाद और अब आगरा में यूपी पुलिस ने सांप्रदायिक हरकतों पर लगाम लगाया है। जरूरत है बड़ी कार्रवाई की और यह यूपी जैसे प्रदेश के लिए बहुत अच्छा है, मगर इस तारीफ के साथ यूपी पुलिस को याद दिलाने की जरूरत है। मामला ज्यादा पुराना नहीं है। अप्रैल 2021 में इंडियन एक्सप्रेस के कुनैन शरीफ ने लंबी रिपोर्ट फाइल की थी। कुनैन ने इलाहाबाद हाईकोर्ट के तमाम फैसलों का अध्ययन कर लिखा कि जनवरी 2018 से दिसंबर 2020 के बीच एनएसए राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के जितने भी मामले दर्ज हुए उनमें से आधे गौ हत्या और सांप्रदायिक द्वेष फैलाने के मामले थे, करीब इकसठ मामले। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 80% मामलों में बंदियों को रिहा कर दिया और निरस्त भी कर दिया। इलाहाबाद हाईकोर्ट एनएसए के 120 मामलों में से चौरानवे को निरस्त कर कोर्ट ने कहा कि एनएसए के तहत 11 लोगों को गिरफ्तार किया गया। पुलिस ने दिमाग तक नहीं लगाया और बिना सोचे समझे इन्हें जेल में डाल दिया। इस तरह की खबरों को बार-बार रिवाइंड और बार-बार फॉरवर्ड करके देखना पड़ता है। जब तक आप पुरानी खबरों को नहीं पलटेंगे, आज की खबरों को ठीक से नहीं समझ पाएंगे। खबरों को देखने का तरीका बदल लीजिए, वीडियो लंबा है तब भी पूरा देखा कीजिए। इन सब के कारण जो हिंसा होती है उससे सरकार से लेकर समाज की संपत्ति का भारी नुकसान होता है।
आपके घरों के लड़के केस मुकदमों में फंसा दिए जाते हैं और फिर ये लोग वहीं पर इन्हें छोड़कर आगे बढ़ जाते हैं और सांप्रदायिकता इन्हें जेल में सड़ाने लगती है, अगले मोहल्ले में नए युवाओं को खोजने लगती है। इनकी भीड़ कभी कम नहीं होती, मगर जेल में ये अकेले पड़ जाते हैं। इन घटनाओं का जाल देश भर में इतना व्यापक हो चुका है कि आप कितना भी समेटेंगे उतना ही छूट जाता है। Bihar की बात करेंगे तो बंगाल छूट जाएगा और Karnataka की बात करेंगे तो महाराष्ट्र छूट जाएगा। फिर भी यह वीडियो आपके समय का दस्तावेज है, संभाल कर रखिएगा और आपके ही संभलने के काम आने वाला है। नमस्कार, मैं ravish kumar.